दोस्तों, आज रेडमी की वेबसाइट्स पे एक आर्टिकल आया है, उनकी जो नई लॉन्च होने वाली है 20 जुलाई को, उसके बारे में कुछ डिटेल्स हैं। तो वह मैं खोल के बैठा हूँ, अभी बता रहा हूँ आपको। जो रेडमी और साइड में लिख रखा है रेडमी और नोट, और बीच में 9 जो है वो साफ-साफ दिख रहा है। तो ये क्लियर हो गया कि Redmi note 9 जो है वो हमारा इंडिया में 20 जुलाई को लॉन्च होने वाला है एट 12 पी एम नून। तो आप समझ सकते हैं कि 20 जुलाई को 12 बजे ठीक हमारा Redmi note 9, जिसका लगभग लगभग 3 या 4 महीने से वेट था, वो अब जाकर के इंडिया में लॉन्च होगा। और इसमें बहुत सारी चीज़ें दे रखी हैं उन्होंने, ले रखा है डिज़ाइन चैम्पियन। तो डिज़ाइन आप सब जानते हैं कि जो Redmi Note 9 Pro का है सेम वही होने वाला है। इसके अलावा फोटोग्राफी चैम्पियन भी, तो यहाँ पर 48 मेगापिक्सल और साथ में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलने वाला है, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो मिलेगा आपको और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिल सकता है। बाकी 2 मेगापिक्सल का भी मैक्रो मिल सकता है, कंफर्म नहीं है अभी, लेकिन हाँ मोस्ट प्रोबेबली ये है कि आपको 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिल जाए, इसलिए इसको फोटोग्राफी चैंपियन कहा गया है। इसके नीचे आपको लिखा हुआ दिख रहा है गेमिंग चैंपियन और साथ में लिखा हुआ है high frames rate per second which helps with smoother and a more premium gaming experience. तो हाई फ्रेम रेट्स जिस तरह से लिखा हुआ है तो लगता है कि शायद 90 हर्ट्ज की डिस्प्ले आपको मिल सकती है। बट जो Redmi Note 9 globally launch हुआ था, अगर सेम टू सेम वैसा ही लॉन्च होता है तो जी एट्टी फाइव मिला हुआ है आपको, तो हाई फ्रेम रेट्स कैसे मिलेंगे, वो तो 60 हर्ट्ज की जो डिस्प्ले है उस पर लॉन्च हुआ था। बाकी देखते हैं आने वाले टाइम में क्या होगा, जी एट्टी फाइव पर ये मिलने वाला है या फिर कोई नया चिपसेट शायद यहाँ पर आ सकता है, मे बी सेवन ट्वेंटी जी वगैरह। बाकी अगर जी एट्टी फाइव पर लॉन्च होता है तो आपको एक कमी देखने के लिए मिल जाएगी, M M C five point one का ही सपोर्ट मिलेगा, U F S two point one का सपोर्ट नहीं मिल पाएगा। इसके नीचे लिखा हुआ है battery champion, massive battery with fast charging support. Charger भी आपको Redmi Note 9 Pro में 18 वाट का मिला था, तो हो सकता है कि Redmi Note 9 में भी आपको 18 वाट की ही फास्ट चार्जिंग मिले। इससे ऊपर की मैं लगभग एक्सपेक्ट नहीं कर सकता हूँ। बाकी क्वालिटी चैंपियन की बात करें तो best quality for higher durability and longer longevity. तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर आपको ग्लास मिलने वाला है फ्रंट में भी और बैक में भी, जो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन में भी आपको देखने के लिए मिल सकती है। अब बात करें इसके डिज़ाइन की, तो डिज़ाइन आप सबको क्लियर है। बैक साइड में आपको 4 कैमरे Redmi Note 9 Pro की तरह देखने के लिए मिलने वाले हैं और फ्रंट साइड में आपको पंच होल कैमरा मिलेगा जो मे बी शायद 16 मेगापिक्सल का हो सकता है। बाकी देखते हैं कि अगर 16 का होता है तो काफ़ी अच्छी बात ये होगी, लेकिन 13 मेगापिक्सल का चलता हुआ आ रहा है कि रेडमी नोट वाली सीरीज़ में, तो हो सकता है कि यहाँ पर भी आपको 13 मेगापिक्सल ही देखने के लिए मिल जाए। अब बाकी देखते हैं 20 जुलाई को क्या होता है, क्या रिवील होता है। सेम टू सेम वही प्रोसेसर और वही आपको बैटरी चार्जर वगैरह मिलता है या फिर थोड़ा डिफरेंट होकर यहाँ पर कुछ अलग करने की कोशिश यहाँ पर रेडमी करता है ग्लोबल की तरह इंडिया के अंदर। क्योंकि ग्लोबल और इंडिया में अगर सेम लॉन्च होता है तो फिर बाद में लॉन्च करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। कम से कम यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कुछ ना कुछ चेंज करके ही इसको लॉन्च किया जाए। तो उम्मीद दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा और जो चीज़ आप यहाँ पर ढूंढने आए थे वो आपको मिल गई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियो मिलती रहें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।